हाय गाइस नमस्ते and welcome back to my YouTube channel Riya beauty style this side me Riya और आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल और इजी मेकअप लुक। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे स्टार्ट कर रही हूँ अपनी स्किन को प्रेप करने से। तो प्रेप करने के लिए मैं यहाँ पे एलोवेरा जेल का यूज़ कर रही हूँ। ये एज अ प्राइमर भी मैं यूज़ कर रही हूँ। इसके बाद फिर मैं यहाँ पे लैक्मे नाइन टू फाइव का प्राइम प्लस मैट फाउंडेशन ले रही हूँ। ये काफ़ी अच्छा फाउंडेशन है। एंड इसके बाद फिर मैं इसको एक ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी। ध्यान रहे आपको ब्लेंडिंग बहुत अच्छी करनी, इससे आपका जो मेकअप है वो काफ़ी ज़्यादा फ्लॉलेस लगेगा। इसके बाद फिर मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ कंसीलर। कंसीलर को हम बेसिकली हमारे डार्क एरिया को हाइड करने के लिए यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले मैं इसको मेरे अंडर आइज़ पे यूज़ कर रही हूँ, फिर जहाँ जहाँ मुझे पिंपल के मार्क्स हुए हैं, जहाँ जहाँ मुझे डार्क पैचेस हैं, मैं वहाँ सब इसे यूज़ कर लूँगी एंड अच्छे से इसको ब्लेंड करेंगे हम। अच्छे से अप्लाई करने के बाद फिर आराम से हमको ब्लेंड करना है और ब्लेंडिंग हमें अच्छी करनी, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग से ही बताया है। एंड इसके बाद फिर मैं यहाँ पे आई शेडो ले रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने एक न्यूट्रल कलर लिया है। आपको कोई भी you know बहुत ज़्यादा लाइट शेड लेना है एंड इसके बाद आपको आपकी क्रीज़ को डिफ़ाइन करना है। इसके बाद फिर मैंने वहाँ पर थोड़े से लाइट ब्राउन शेड अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ मैं उस लाइट ब्राउन शेड को। देन उसके ऊपर मैंने अच्छे से glitter black eye shadow apply कर लिया है, जो भी मेरी बची हुई क्रीज़ एरिया थी। इसके बाद फिर हम यहाँ पे लाइनर यूज़ करेंगे। तो लाइनर के लिए मैंने लैक्मे का लाइनर यूज़ किया है एंड मैंने फॉल्स लैशेस अप्लाई कर ली हैं। अगर आपको फॉल्स लैशेस अप्लाई करनी नहीं आती तो प्लीज़ आप सीख लीजिए। ये एक बहुत ज़्यादा अच्छा गेम चेंजर है, आपके मेकअप लुक को बहुत ही अच्छा बना देता है ये। एंड इसके बाद फिर मैं मेरी आइज़ को एंड मेरे पूरे फेस को सेट करूँगी with the help of compact powder. आप चाहें तो लूज़ पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैं, मुझे कॉम्पैक्ट ज़्यादा सही लगा इसलिए मैंने कॉम्पैक्ट यूज़ कर दिया। फिर मैंने मेरी लोअर लिड को अच्छे से उस पर ब्लैक आई शेडो अप्लाई कर दिया। एंड इसके बाद फिर मैं मेरे फेस की कॉन्टोरिंग कर रही हूँ ताकि मेरे फेस काफ़ी ज़्यादा शार्प लगे, क्योंकि मेरा फेस ऑलरेडी गोलू मोलू सा है, तो इसलिए उसको शार्प बनाने के लिए मैं कॉन्टोर का यूज़ कर रही हूँ। एंड इसको अच्छे से हम ब्लेंड कर देंगे हमारे पूरे फेस पर, जहाँ जहाँ हमें कॉन्टोरिंग करनी है। मैंने मेरे पूरे फेस पे कॉन्टोरिंग कर दी है। एंड इसके बाद फिर मैं यहाँ पे ब्लश का यूज़ करूँगी। तो ये माई ग्लैम का के प्ले वाला ब्लश है। एंड अगर आप कोई अच्छा सा ब्लश लेना चाहते हैं तो आप इसका ले सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा है। इसकी स्मेल भी काफ़ी ज़्यादा फ्रूटी फ्रूटी सी एंड बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड है। एक ही बार में मैंने इसको लिया है एंड इतना ज़्यादा अच्छा इसने पिगमेंट मेरे फेस को दिया है। एंड इसके बाद फिर मैं यहाँ पे हाइलाइटर का यूज़ कर रही हूँ। तो हाइलाइटर के लिए मैंने ये एस एफ आर का फोर इन वन पैलेट है, ये इसमें हाइलाइटर, ब्रॉन्जर, कॉन्टोर सब कुछ है। एंड इसके बाद फिर लास्ट में मैं यहाँ पे ब्लू हेवन की लिपस्टिक यूज़ कर रही हूँ in the shade I think rose. मैं सारी चीज़ों का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मेंशन कर दूँगी। एंड इसके बाद फिर मैं मेरे लिप्स पे उसके ऊपर इसको थोड़ा ओम्ब्रे लुक देने के लिए मैं थोड़ा डार्क मरून शेड ले रही हूँ एंड उसको अच्छे से लेने के बाद मैं अपने लिप्स पर ब्लेंड कर दूँगी, इनर इनर लिप्स पे अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी। एंड इसके बाद मैंने मेरा ड्रेस चेंज कर लिया है, मैंने यहाँ पे मेरी मम्मी की साड़ी वेयर करी है एंड ये लुक कंप्लीट होता है। कमेंट करके बताइए कि आपको ये लुक कैसा लगा। आई होप कि आपको ये लुक अच्छा लगा एंड अगर अच्छा लगा तो please do like share and subscribe to my YouTube channel, be a part of my YouTube family. आपका एक एक सब्सक्राइब मेरे लिए बहुत मायने रखता है। एंड गाइस प्लीज़ मेरे वीडियो को एंड तक ज़रूर देखा कीजिए, एक क्योंकि मेरे वॉच टाइम नहीं बढ़ रहे हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियो को एंड तक देखा कीजिए एंड मुझे ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए, मुझे ऐसे ही प्यार देते रहिए। आप सबके सपोर्ट से ही मैं यहाँ तक आई हूँ एंड आई होप कि हमारा साथ आगे तक बना रहे एंड आपको मैं ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोज़ से हमेशा मोटिवेट एंड एंटरटेन करती रहूँ। तो या आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी एंड अगर अच्छी लगी तो please like share and subscribe to my YouTube channel and I will see you in my next video. तब तक के लिए bye bye and take care.